अपने पराए घर की लड़ाईयां कितनी भी हो, लेकिन ये भी सच है कि किसी पर कोई आपत्ती हो, तो अपना ही परिवार साथ देता है भाईया, मेरे पीछे पुलिस लगी है, प्लीज मुझे बचालो रवी और राज दो भाई, लेकिन दोनों में कभी नहीं पटी अरे क्या हुआ छोटे, क्या कर दिया तुने अरे कुछ नहीं भाईया, मेरा दोस्त है न राजू, वो मुझे लेकर बैंक गया था मुझे नहीं पता भाईया कि वो वहां बैंक लुटने जा रहा है मैं उसके साथ बैंक में घुसते ही CCTV कैमरे में दिख गया हूँ अब पुलिस मुझे डूण रही है भाईया, मुझे बचा लो राज कुछ सोचता है, फिर कहता है ओके, तुम यहीं रुको, मेरा एक दोस्त पुलिस में है, मैं बात करता हूँ तभी वहां रवी की बीवी, राज की बीवी के साथ आ जाती है तुम लोगों की घर जब तक पुलिस का आना जाना है, बच्चो को यहीं छोड़ दो उन पर असर ठीक नहीं पड़ेगा, तभी वहां पुलिस आ जाती है चलो चलो, कौन है रवी, फाने चलो मैंने कुछ नहीं किया, मुझे कुछ नहीं पता अरे वो तो पुलिस स्टेशन चल कर ही पता चलेगा, के कुछ पता है के नहीं, चलो कहानी का फ्लेश बैक भाईया, मुझे मेरे मकान में हक चाहिए ही चाहिए अरे लेकिन छोटे, अभी मेरे बच्चों पर काफी खर्चा है तेरी भाबी की भी तब्यट ठीक नहीं रहती बजट बिलकुल नहीं है कि मैं अलग होकर रहूं तेख लो भाईया, एक महीना है तुमारे पास जल्दी से घर खाली कर दो अरे कैसी बात कर रहे हैं भाईया मेरे शरीर में अभी इतनी हिमत भी नहीं कि घर को खाली करे तो क्यों अपना पोशन बेजा भाईया अरे तुम तु जानती हो पिताजी की बिमारी के कारण उन्हें हमारे जरूरत थी कैसे आते पैसे अरे रवी तू दो समझ पापा को हमारी जरूरत थी उन्होंने हमारे लिए हर वो काम किया जिससे हमें खुशी मिले यह मैंने क्या कर दिया था मैं न पिता का हुआ ना ही भाईया का मेरे साथ जो हो रहा है ठीक हो रहा है तबी वहां पुलिस वाला आता है रवी तुमसे कोई मिलने आया है भावी आप यहां क्यों आई पुलिस स्टीशन है यह भावी भाईया आपकी जगं मेरा भाई होता तो क्या मैं नहीं आती अच्छा यह खाना ले लीजिए खा लीजिगा आपके भाईया लगे हैं वकिलों और पुलिस वालों से बात करने में डरने की कोई बात नहीं जब आपने गुना किया ही नहीं तो सजा भी नहीं मिलेगी रवी भाभी को देखकर रोने लगता है घर में साक्षी चुपचाब बैठी होती है कि तभी सोनम कहती है हरे साक्षी क्या हुआ परिशान क्यों हो रही हो भाभी अभी अभी पुलिस टेशन से खबर आई है इनने बड़े जेल में शिफ्ट किया जा रहा है मैं क्या करूंगी भाभी रो मत हम अच्छे से अच्छा वक्किल करेंगे लेकिन उसमें तो बड़े पैसे लगेंगे दीदी हम इतना पैसा कहां से लाएंगे अरे क्यों ये मकान है ना और मेरे कुछ गहने भी है साक्षी की आखों में पानी आ जाता है पापा के बाद भी तो हम लोगों का सब खत्म हो गया था पापा को तो बचा नहीं पाए लेकिन भाईया को जरूर बचा लेंगे और भगवान चाहेंगे न तो दोनों भाई मिलकर इससे भी बड़ा मकान खड़ा कर लेंगे साक्षी थोड़ी दिर में राज वहां आता है सोनम सही कह रही है साक्षी पैसों की कमी के कारण किसी भी बेगुना को सजा नहीं मिलती राज एक अच्छा सा वकिल करता है सोनम और साक्षी बचाये पैसे और अपने गहनों को बेज कर रवी का केस लड़ते हैं और जल्दी रवी जिल से बहार आ जाता है रवी राज को गले लगा कर कहता है भाईया मुझे माफ कर दो मुझे साक्षी ने सब कुछ बताया है भाईया आपने मुझे पर विश्वास किया मेरे लिए दिन राद महनत की भाईया आपने तो पापा के लिए भी पैसे नहीं देखे लिकिन मैं बहुत ही सेल्फिश निकला भाईया एक आखरी बार मुझे माफ कर दो मैं शर्बिंदा हूँ अरे भाई अपने तो अपने ही होते है पापा ने हमारे लिए क्या नहीं किया ये तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे और फिर तु तो मेरा भाई है पैसे से बढ़कर रिष्टे होते हैं भाई